नमस्कार, Panchjanya पर आप सभी का स्वागत है। इजराइल और हमास के बीच युद्ध विराम को लेकर एक समझ, एक सहमति बनती दिख रही है। अच्छी बात है, होना चाहिए। शांति और युद्ध विराम की आवश्यकता तो ऐसे लोग भी इसराइली जवाबी कार्रवाई के बाद से ही व्यक्त करते रहे हैं जो अब तक सिर्फ युद्ध की तैयारी लगातार करते रहे हैं और जिनके मन में, जिनके मस्तिष्क में, जिनके मानस में अपने अलावा शेष मानव जाति के लिए सिर्फ और सिर्फ घृणा भरी है। और ये वो तथ्य है जिसकी अनदेखी करके अथवा जिसका कोई समाधान निकाले बिना किसी भी तरह की शांति की अपेक्षा रखना व्यर्थ है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि युद्ध विराम तो किसी भी पक्ष से कोई भी कभी भी तोड़ सकता है, तोड़ा जा सकता है। ऐसे में ये विचार करना जरूरी है कि आखिर किस पक्ष द्वारा युद्ध विराम तोड़ने की संभावना कितनी अधिक और कितनी वास्तविक है। जब तक इसकी संभावना बनी रहेगी, स्थायी शांति संभव नहीं होगी। ये एक यक्ष प्रश्न है, किंतु जटिल जरा भी नहीं। लेकिन उत्तर देना भी इतना सरल नहीं है। भले ही सात अक्टूबर को हमास द्वारा किए गए हमलों को उचित ठहराने के लिए सैकड़ों, हजारों, लाखों तर्क दिए जाएं, सत्य यही है, यही रहेगा कि अब तक चली आ रही शांति को बिना किसी तात्कालिक कारण के भंग किया गया था। और अगर गैर तात्कालिक कारण खोजें तो कहना होगा कि बिना कारण भंग किया गया था, कोई ऐसी वजह नहीं थी। वास्तव में इन आतंकी हमलों का कोई कारण नहीं होता, उसकी तो खोज की जाती है, वो रास्ता निकाल लेते हैं, बल्कि अनुसंधान करते हैं। अगर इतिहास के एक शिक्षक को शरण पाकर रहने वाले एक बच्चे ने सिर्फ चित्र बनाने के आरोप में जान से मार दिया था तो इसे कारण नहीं माना जा सकता। ये मन में पलती हुई नफरत है, मन में भरी हुई नफरत है जो कारण खोज रही थी। चित्र बनाना या कार्टून बनाना भी कारण नहीं माना जा सकता। भारत ने कौन सा कार्टून बनाया था जो वो चौदह सौ साल से लगातार हमले झेल रहा है और जिसकी शांति के लिए सबसे बड़ा खतरा आज भी वही आतंकवाद है, वही आतंकवादी हैं। फिर भी दो बहुत रोचक पहलू सामने आते हैं। एक ये कि हमलावरों के इस गिरोह को लगातार ऐसे लोग मिलते जाते हैं जो अपने आका के इशारे पर अपनी और दूसरों की जान का सौदा करने के लिए तैयार रहते हैं। और दूसरा, इनके युद्ध में बंधक बनाकर प्रयुक्त की गई मानव जाति को हमेशा इस उम्माह का, एकता का सपना दिखाया जाता है जिसका वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं होता। इसराइल के खिलाफ चल रहे प्रचार युद्ध में एक बड़ा तर्क ये दिया गया कि इतनी बड़ी संख्या में लोगों का पलायन हो रहा है। कितनी बड़ी संख्या में? मुश्किल से दो लाख। और ये शोर सबसे ज्यादा मचाने वाले पाकिस्तान में अकेले पाकिस्तान में पिछले एक महीने में 20 लाख से ज़्यादा मुसलमानों को बेदखल कर दिया गया, घरों से उन्हें बाहर कर दिया गया, पूरी तरह लूट कर उनके घरों से निकाल दिया गया। उनसे कहा गया कि उन्होंने जो कुछ भी कमाया है उसे यहीं पाकिस्तान में छोड़ दें। यहाँ तक कि उन्हें अपने पालतू जानवर तक साथ ले जाने की अनुमति नहीं दी गई। इतनी विशाल जनसंख्या को ठंड के मौसम में अफगानिस्तान की सीमा पर धकेल दिया गया। तब न वहाँ दवाइयों का रोना रोया गया, न भोजन का, ना पानी का, ना बिजली का, ना इंटरनेट का, न मानव अधिकारों का और ना इस्लाम का। हाल ही में रोहिंग्याओं से लदी नावें जब इंडोनेशिया के तट के पास आने लगी तो इंडोनेशिया की पुलिस ने उन्हें बुरी तरह खदेड़ दिया। दोनों तरफ मुसलमान थे, तब वहां इस्लाम कोई मुद्दा नहीं था। सऊदी अरब में घुसने की कोशिश कर रहे फिलिस्तीनियों पर जब सऊदी सेना ने मशीन गनों से फायरिंग की, तब भी दोनों तरफ मुसलमान थे, उसमें सैकड़ों फिलिस्तीनी मारे गए, तब भी इस्लाम कोई मुद्दा नहीं था। जब जॉर्डन ने हजारों फिलिस्तीनियों का कत्ल कराया और जब पाकिस्तान की सेना ने नरसंहार को अंजाम दिया, बांग्लादेश की कहानी देखिए, जब सीरिया ने अपने ही नागरिकों पर बमबारी की गई, तब भी इस्लाम, मुस्लिम या ये उम्मा रास्ते में कोई उम्मत नहीं थी। लेकिन किसी इसराइल का, चार्ली हेब्दो का नाम आते ही तुरंत ये आविष्कार, ये खोज कर ली जाती है कि इतने सारे देश हैं और वो सब मिलकर एक उम्मा होते हैं और ऐसे काफिरों का कत्ल तो उम्मा का फर्ज होता है। ये कहानी क्या है? आखिर ये पहेली क्या है? आखिर ये उम्मा क्या है? क्या ये माना जाए कि उम्मा सिर्फ मानव जाति के विरुद्ध सतत युद्ध की घोषणा है, यही उम्मत है? विडंबना यह है कि इन सारी चीज़ों पर एक मजहबी मुलम्मा चढ़ा देने से कई चीज़ें उसकी ओट में छिप जाती हैं। तो ध्यान रखिए, उम्मा, उम्मत या मानव अधिकार, कुछ लोगों ने इसे अपनी खास तरह की हिंसक राजनीति का औजार बना रखा है। वो मानवता को, मानव को एक चारे की तरह अपने हित के पोषण के लिए इस्तेमाल करते हैं। बच्चों के सिर में गोलियां मारने वाले, महिलाओं के साथ बलात्कार करके उनकी नंगी परेड निकालने वाले, ये जो लोग हैं उनके लिए आपकी कीमत किसी काफिर से ज़्यादा नहीं है। अपने मत पंथ के लोगों में भी अलग-अलग जो खांचे हैं उनकी कीमत भी एक चारे, एक ईंधन से ज़्यादा नहीं है। इन लोगों से बच के रहिए। ऐसे लोग सिर्फ इजराइल के बॉर्डर पर, वेस्ट बैंक पर, गाज़ा पट्टी पर, सीरिया या तुर्की में या पश्चिम एशिया में ही नहीं है। ऐसे लोग आपके पास भी हो सकते हैं। जो इजराइल ने आज झेला है, भारत ने सदियों वो चीज़ झेली है। तो इतिहास से सबक लें, इन सब से सतर्क रहें। आज सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए मुद्दे के साथ।